आप अक्सर optionbuying करते हो और optionselling से डरते हो, क्योंकि optionselling में आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा कैपिटल चाहिए होता है और optionbuying जो है वो पाँच दस हज़ार से भी हो जाती है। बात सही है, पर optionselling में भी ऐसी strategies बन जाती हैं जिनमें कैपिटल कम लगता है। और फ़ायदा ये है कि अगर आप रूल बेस्ड optionselling साथ साथ करते हो, optionbuying का काम आप करते हो जिसमें आपको वक्त नहीं मिलता, आप अपने ऑफिस के टाइम के साथ साथ नहीं कर पाते, पर optionselling में अगर आप rule based optionselling follow करते हो और एक अच्छी strategy चूज़ करते हो जिसमें कई बार क्या होता है कैपिटल भी कम लगता है और प्रॉफिट जो है, रिटर्न जो है वो ज़्यादा आते हैं, और आप इसको backtesting करके देख सकते हो। और इसका फ़ायदा आपको ये होगा, एक रेगुलर इनकम आप जनरेट कर सकते हो। आप अपने ऑफिस के साथ साथ आप इसको फॉलो कर सकते हो। ज़्यादातर option strategies में ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए होता selling strategies में। और जो मैंने स्ट्रेटजी बनाई थी, जो मैंने वीडियो पोस्ट किया था, आप आई बटन में उसका लिंक देख सकते हो। इस वीडियो में मैंने दिखाया था एक स्ट्रेटजी थी जिसमें 55,000 की कैपिटल चाहिए थी और जिसमें सिर्फ आपके 5-10 मिनट मैक्सिमम मॉर्निंग में चाहिए होंगे, सवा नौ साढ़े नौ बजे के अराउंड, और शाम को मार्केट के क्लोजिंग के टाइम पे आपको फिर 2 मिनट चाहिए होंगे बस उसको एग्जिट करने के लिए। बहुत कम टाइम चाहिए होगा और एक रेगुलर इनकम आप जनरेट कर सकते हो। सिर्फ 55,000 का कैपिटल आप लगाओगे और आपकी महीने की 5-7 हज़ार इनकम बन जाएगी। जब मैंने backtesting इसकी करके देखी तो पिछले 9 मंथ्स में इसमें पैसा डबल हो गया। और मेरे हिसाब से I know कि आप एक्सपेक्ट करते हो कि optionbuying में आप छोटी अमाउंट लगाते हो और आपका पैसा डबल हो सकता है, उसमें हो सकता है, पर उसमें होने के चांसेस इतने नहीं रहते हैं और उसमें आपको कंसिस्टेंटली वॉच करना पड़ता है, बहुत सारे लॉसेस देखने पड़ते हैं, अपने आप को इमोशनली हमेशा स्ट्रांग रखना पड़ता है जब आपको लॉसेस देखने को मिलते हैं। पर optionselling में क्या है, इमोशंस कम इन्वॉल्व होते हैं क्योंकि एक फिक्स्ड रूल आप फॉलो करोगे। ये जो मैंने स्ट्रेटजी बनाई थी, फिक्स्ड रूल फॉलो करोगे और आपके उसमें इमोशंस इन्वॉल्व नहीं होंगे क्योंकि हमने backtesting करी है और backtesting देख के हम उसको फॉरवर्ड में आगे future में करते हैं। तो मैंने backtesting उसकी की थी स्टॉक मॉक के टूल में और मैं इस वीडियो में आपको उसकी backtesting दिखाऊंगा ताकि आपको पूरा कॉन्फिडेंस हो जाए। आप एक बार उस वीडियो को जरूर पहले देख लो बिकॉज आपको पता होगा कि स्ट्रेटजी एग्जैक्टली क्या है, और मैं जब backtesting उसकी दिखाऊंगा तो आपको स्ट्रेटजी पहले से ही पता होगी और आप जब backtesting में रिजल्ट्स देखोगे, पिछले 9 मंथ्स के रिजल्ट देखोगे, उससे अपने आप आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि ये स्ट्रेटजी जो है आप इसको फॉलो कर सकते हो। आप अपनी optionbuying का जो आप काम करते हो उसके साथ साथ आप optionselling भी कर सकते हो। 55,000 का कैपिटल बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर आप अगर आप 20,000 मान लीजिए या 15,000, अगर आपकी इतनी सैलरी है तो आप अगर 4-5 महीने में इतना सेव कर सकते हो। आपकी इस अमाउंट को यूज़ करके आप छः हज़ार महीने का, पाँच छः हज़ार महीने का आपका अपने आप आ जाएगा। और ब्रोकरेज से आप बच सकते हो बिकॉज कई सारे आजकल ऐसे भी ब्रोकर्स हैं जो आपको ज़ीरो ब्रोकरेज वाले प्लान्स देते हैं। आप वो वाले ब्रोकरेज, वो वाले ब्रोकर को आप यूज़ करो और आपकी ब्रोकरेज नहीं लगेगी, जितना प्रॉफिट आएगा वो पूरा आपका प्रॉफिट होगा। और इस तरह से आप अपनी एक साइड इनकम जनरेट कर सकते हो। जब आपका कैपिटल बढ़ जाएगा क्योंकि अगर आप ये इसी को आप कंपाउंड कर सकते हो जब आपका कैपिटल बढ़ जाता है, डबल हो जाता है कैपिटल, जैसे मैंने बताया इसमें अराउंड नाइन मंथ्स में backtesting में ऐसे हुआ, तो आप उस कैपिटल को फर्दर रीयूज कर सकते हो और आप अपना एक लॉट से दो लॉट बना सकते हो, फिर आपकी उससे जो मंथली इनकम बन रही है वो ज़्यादा हो जाती है। और ये जो strategy है ये finnifty बेस्ड है। finnifty काफ़ी स्टेबल है, एक इंडेक्स और इंडेक्सेस जैसे bank nifty और निफ्टी हैं उनसे काफ़ी स्टेबल है और इसमें रिटर्न्स पिछले काफ़ी टाइम से बहुत अच्छे आए हैं। सो, हमेशा जब हम रूल बेस्ड trading करते हैं हम ज़्यादातर backtesting देखते हैं, पर ऑफ कोर्स हमें रूल जो है उसका वो भी देखना होता है कि रूल कितना सही है, रूल कितना जस्टिफाइड है। तो इसमें अगर आपको कोई डाउट्स हैं, कोई क्वेश्चंस हैं, आप जैसे अगर आप वो वीडियो पहले देख लीजिए जो इसका मैंने वीडियो बना रखा है पहले, उस वीडियो को, strategy को समझ लीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो, आप जितने मर्जी क्वेश्चंस पूछो कमेंट्स में, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और then आप फुली कॉन्फिडेंट हो जाओ और आप फिर अब इस strategy को फॉलो करो। और मैं चाहता हूं कि आप लोग optionbuying के साथ optionselling भी कर पाओ, चाहे थोड़ी अमाउंट में करो, कैपिटल कम यूज होगा इस strategy में, आप कम कैपिटल वाली strategies फॉलो कर सकते हो और आपको एक कंसिस्टेंट इनकम भी मिल जाए। This is what I want और यही मेरा गोल है। तो अब मैं आपको इसकी backtesting दिखाऊंगा इस टूल में, स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा ताकि आपको एक एक चीज़ क्लियर हो जाए। तो backtesting के रिजल्ट्स दिखाने से पहले मैं आपको एक बार strategy का ओवरव्यू दे देता हूँ कि एग्जैक्टली strategy क्या है। तो ये finnifty की strategy है। finnifty एक इंडेक्स है जिसमें फाइनेंशियल सर्विसेज से रिलेटेड सारे स्टॉक्स इसमें इकट्ठे उनकी एवरेज है। तो ये काफ़ी रिसेंटली इंट्रोड्यूस इंडेक्स है, नया इंडेक्स है, पर इसमें अब काफ़ी अच्छी लिक्विडिटी मिल जाती है। आप इसमें जो सेलिंग कर सकते हो, बाइंग कर सकते हो options की, और आप इसको डेली बेसिस पे कर सकते हो। ये नहीं कि आपको सिर्फ एक्सपायरी वाले दिन ही लिक्विडिटी मिलेगी, एवरी डे आपको इसमें लिक्विडिटी अच्छी मिल रही है। और इसमें आपने ये चार ऑप्शन सेल करनी है। आपने एटीएम प्राइस पर, जो एटीएम का स्ट्राइक प्राइस चल रहा है उसमें आपने एक कॉल और एक पुट सेल कर देना मार्केट प्राइस पर, ठीक है। और आपने इसमें लगाना है एट्टी परसेंट का स्टॉप लॉस। तो अगर मान लीजिए हंड्रेड इसका प्रीमियम है जहां पर आपने सेल किया है, तो आपने जो बाय का लगाना है ऑर्डर वो लगाना है वन एट्टी पर, हंड्रेड प्लस एट्टी, एट्टी परसेंट का आपने स्टॉप लॉस लगाना है। तो वहां पर आपने बाय का ऑर्डर लगाना, ये आपके दो स्टॉप लॉस ऑर्डर लगेंगे। तो पहले आपने मार्केट प्राइस पे सेल कर देना एटीएम पे, और टाइमिंग है आपके नाइन सिक्सटीन ए एम, ठीक है, नाइन सिक्सटीन ए एम ये टाइमिंग है जब आपने सेल करना है। पर मंडे को आपने नाइन थर्टी पे सेल करना है, मंडे को आपने नाइन सिक्सटीन में नहीं करना, मंडे को nine thirty, all other days nine sixteen. तो ये मंडे का है, Monday it will be on nine thirty.
और स्टॉप लॉस बता दिया मैंने आपको। उसके बाद आपने हेजिंग बाय करनी है। हेजिंग बाय करने का फायदा आपको ये होता है कैपिटल जो रिक्वायर्ड है वो कम हो जाएगी। और पहले अदरवाइज बिना हेजिंग के इसमें कैपिटल लगती है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और या वन लाख थर्टी थाउजेंड, पर हेजिंग लगाने के बाद आपकी कैपिटल फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक आ जाती है। तो आपको कम कैपिटल से ट्रेड कर सकते हो और हेजिंग के कारण आपका रिटर्न जो है, आरओआई जो है, रिटर्न ऑन investment, वो बढ़ जाता है। तो हेजिंग आपने कहाँ लगानी है, जो एटीएम का स्ट्राइक प्राइस है उसके 500 ऊपर आपने कॉल बाय कर लेना है और उसके स्ट्राइक प्राइस नीचे 500 स्ट्राइक प्राइस नीचे आपने एटीएम से पुट बाय कर लेना है। ये दो आपने कॉल और पुट की हेजिंग लगानी है। तो आपके पास सुबह मॉर्निंग में चार ट्रेड्स हैं जो आपने लेने हैं। आपने पहले मार्केट प्राइस पर सेल कर देना कॉल और पुट, इसको हम कहते हैं स्ट्रैडल। आपने स्ट्रैडल सेल कर देना मार्केट प्राइस पर नाइन सिक्सटीन ए एम और आपने साथ के साथ जैसे ही आपने सेल कर दिया, वैसे आपने करना क्या है, ये जो हेजिंग है ये आपने पहले लेनी है, ये आपको हेजिंग जो है पहले बाय करनी है, उसके बाद आपने स्ट्रैडल सेल करना है। बिकॉज आपने कैपिटल रिक्वायरमेंट अपनी कम करनी है, तो कैपिटल रिक्वायरमेंट कम तभी होती है अगर हेजिंग पहले बाय हो, बाय हुई हो। अगर हेजिंग पहले बाय हुई हो तो आपने अगर हेजिंग पहले खरीद ली है, आपके पास हेजिंग आ गई है, तो उसके बाद आप जब स्ट्रैडल सेल करते हो तो आपकी कैपिटल रिक्वायरमेंट कम हो जाती है, तो आपको बीच में मार्जिन रिलेटेड कोई इशू नहीं आता। अगर आपने सेलिंग पहले कर दी और बाइंग बाद में की तो आपको मार्जिन इशू आ सकता है अगर आपके अकाउंट में जो टोटल मार्जिन रिक्वायर्ड है उससे कम हुआ, यानी कि वन लाख थर्टी थाउजेंड। अगर आप फिफ्टी फाइव थाउजेंड ही आप मार्जिन रख रहे हो और उसी से ट्रेड कर रहे हो तो आपको हेजिंग पहले बाय करनी है। This is very very important point. तो ये हेजिंग आपने बाय कर ली, एक कॉल और एक पुट, एक एक आपने बाय कर लिया। उसके बाद आपने ये मार्केट प्राइस पर ये सेल कर देना स्ट्रैडल, ये हो गया। उसके बाद आपने ऑर्डर प्लेस करने हैं, ये दो स्टॉप लॉस के ऑर्डर प्लेस करने हैं बाय बाय के, ये दो ऑर्डर प्लेस करने हैं। ये टोटल काम में आपको पाँच छह मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे। जब आपने ये सेल किया स्ट्रैडल, उसके बाद आप उसमें देख लेना कि किस एवरेज प्राइस पे सेल हुआ है। उसके बाद आपको कैलकुलेटर यूज करना पड़ेगा, प्रीमियम देखना पड़ेगा, कॉल का जो प्रीमियम है जहां पर सेल हुआ उसमें आपने मल्टीप्लाई कर देना 1.8। उस प्रीमियम में 1.8 मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपके पास वो प्रीमियम आ जाएगा जिस पे आपने स्टॉप लॉस लगाना है। तो आप उस प्रीमियम पर limit order, limit order place करोगे, स्टॉप लॉस का बाय ऑर्डर, कॉल का बाय ऑर्डर प्लेस करोगे, लिमिट ऑर्डर वहां पे प्लेस कर दोगे स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर। उसमें आपको ट्रिगर प्राइस भी डालना पड़ता है, आप सेम प्राइस डाल सकते हो। ये कर दिया, ये कर दिया, ये दोनों स्टॉप लॉस के ऑर्डर आप प्लेस कर दिए, ये सारा काम हो गया, दैट्स इट। ये काम करके आपने छोड़ देना। उसके बाद आपने टू फिफ्टी पी एम, 2:50 पीएम तक आपने कुछ नहीं करना, आपने चलने देना इसको। 2:50 पीएम पे जो भी लेग्स रह गई, अगर कोई स्टॉप लॉस नहीं हिट होता, आपने उस टाइम पे खुद एग्जिट कर देना। हेजिंग भी एग्जिट कर देनी है और साथ में मेन लेग्स जो है स्ट्रैडल की वो भी एग्जिट कर देनी है। अगर ऐसा होता है कि मान लीजिए बीच में कोई स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, मान लीजिए कॉल का स्टॉप लॉस हिट हो गया, तो आप चाहो तो उस समय कॉल की हेज भी एग्जिट कर सकते हो, फिर उसका कोई फायदा नहीं है, आप उसको एग्जिट कर सकते हो।
अगर आप चाहो, अगर आप इग्नोर भी करते हो इसमें इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि उसका प्रीमियम बहुत कम होता है और उसमें अगर आपका जो प्रीमियम का जो लॉस होगा वो बहुत माइनर होगा। अगर आप एग्जिट कर दोगे दैट्स गुड. अगर आपके पास टाइम है, आप, क्योंकि कई जो ब्रोकर्स हैं उनमें नोटिफिकेशन आ जाती है जैसे ही कोई ट्रेड होता है। अगर अगर आपको नोटिफिकेशन आ गई है, आप उस नोटिफिकेशन को देख के आप उसको एग्जिट कर सकते हो। तो इस तरह से ये स्ट्रेटजी है। अगर आपको इसमें अभी कोई डाउट है इस स्ट्रेटजी में कि ये क्या हो रहा है, इसमें ये क्या चीज़ चल रही है, कोई भी कंफ्यूजन आ रही है, आप मुझे कमेंट डालो, आपके कमेंट में रिप्लाई करूंगा। मैं चाहता हूँ आप स्ट्रेटजी को पूरी तरह समझ के करो, कोई आपको डाउट ना रह जाए, कोई गलती ना आप कर दो। तो आप मुझे जरूर कमेंट पूछो, जो मर्जी पूछो, जितने मर्जी क्वेश्चंस पूछो, मैं आपके सारे कमेंट्स रिप्लाई करूंगा और आपके कोई भी डाउट्स हो आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। तो मुझे लगता है आपको स्ट्रेटजी में अगर कोई और क्लैरिटी चाहिए आप कमेंट से पूछ लेना, मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब हम चलते हैं, हम बैक टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं, एक एक करके सारी चीज़ देखते हैं कि पुराने रिजल्ट्स कैसे आए हैं इसके, और हम उससे पूरी तरह अंडरस्टैंड करके कॉन्फिडेंट होते हैं। तो मैं ये टूल यूज़ कर रहा हूँ, स्टॉक मॉक टूल है, ये बहुत ही अच्छा टूल है, मुझे बहुत पसंद आया। हालांकि अगेन मैं इसकी कोई रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ। और ये finnifty की स्ट्रेटजी के लिए आज की डेट में आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर सकते हो और आप इसमें ये वाली सेम स्ट्रेटजी आप इसमें बैक टेस्ट कर सकते हो। तो आपको स्ट्रेटजी इसमें ऐड करनी पड़ेगी, ऐड स्ट्रेटजी में जाके ऐड करनी पड़ेगी। मैंने यहाँ पर एक बास्केट बनाई है। बास्केट का मतलब ये होता है कि आप दो तीन अलग अलग strategies का कॉम्बो ट्राई कर सकते हो। बिकॉज ये जो हमारी स्ट्रेटजी है, हमने उस वीडियो में देखा था कि मंडे के दिन हमने एंट्री लेनी है साढ़े नौ बजे और बाकी के दिन हमने एंट्री लेनी है नौ बज के सोलह मिनट पे, इसलिए दो अलग अलग strategies बन जाती हैं और दोनों को कंबाइन करके कॉम्बो बना दिया, इसलिए ये कॉम्बो जो है ये बास्केट में रिप्रेजेंट हो रहा है। और ये जो दो स्ट्रेटजी आप यहाँ देख सकते हो, ये वाली स्ट्रेटजी है जो सिर्फ मंडे को रन होगी और ये जो स्ट्रेटजी है ये ट्यूसडे टू फ्राइडे रन होगी। तो ये दो strategies बन जाती हैं, हालांकि एक ही है, बस इनिशियल जो स्टार्टिंग टाइम है उसका ही डिफरेंस है। तो ये देख लीजिए आप, क्लियर है यहाँ पे। अब हम देखते हैं कि इसका भी मैंने बैक टेस्टिंग रन की, यहाँ पर रन ऑल स्ट्रेटजी जब किया 19 अक्टूबर 2022 से लेके मैंने 23 अगस्त 4, तो ऑलमोस्ट ये कल तक का मैंने पूरी टेस्टिंग की है। अब देखते हैं इसके रिजल्ट्स क्या आए। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसका ओवरऑल प्रॉफिट कितना है। 54,000 प्रॉफिट हुआ है और 52,000 का कैपिटल लगा है। 9 मंथ्स में इसका कैपिटल डबल हो गया, ठीक है। अब आप देखो विन रेट 68% डेज सक्सेस मिली है, प्रॉफिटेबल थे, और 32% डेज में लॉस था। बहुत अच्छी रेशो है, ज़्यादातर strategies में ये रेशो अगर मिलती है तो उनको बहुत अच्छा माना जाता है। ये मैक्स प्रॉफिट देखते हैं, मैक्स प्रॉफिट और मैक्स लॉस ऑलमोस्ट सेम है। और ये एक और चीज़ देखने वाली होती है कि एवरेज प्रॉफिट जो है वो मैक्स लॉस से बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, मतलब जो मैक्स लॉस है वो एवरेज प्रॉफिट का बहुत ज़्यादा बड़ा मल्टीप्लायर ना हो। तो यहाँ पे 3 टाइम्स है, एवरेज प्रॉफिट 862 है और मैक्स लॉस जो है वो 2844 है, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और एवरेज प्रॉफिट और एवरेज लॉस भी ऑलमोस्ट सिमिलर है।
उसके बाद देखते हैं draw down seven percent draw down है, तो five seven percent draw down bearable होता है। आप अगर एक लॉट से करते हो तो मैक्सिमम लॉस थर्टी फाइव हंड्रेड तक पहुंचेगा, उससे नीचे नहीं जाएगा। I mean this is based on previous data, future में जरूरी नहीं होता कि वो फॉलो हो, पर हम इससे थोड़ा सा आइडिया लगा लेते हैं कि ऐसे आगे होने वाला है। और मुझे लगता है क्योंकि मैंने बहुत सारी strategies देखी हैं, बहुत सारी algotrading की है, बहुत सारी अलग अलग strategies यूज़ की हैं, और मुझे ये वन ऑफ द बेस्ट लगती है क्योंकि इस स्ट्रेटजी में ड्रॉ डाउन के साथ अगर हम कंपेयर करें ना कि जो प्रॉफिट आ रहा है, प्रॉफिट बहुत अच्छा आ रहा है और ये ड्रॉ डाउन उसके सामने कुछ नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं ये देखने के लिए। और आगे एक्सपेक्टेंसी देखते हैं पॉइंट थर्टी सिक्स, ये बहुत अच्छी एक्सपेक्टेंसी है। एक्सपेक्टेंसी होती है कि अगर इसमें दो तीन चीज़ें ऐड होती हैं, एक तो होता है कि इसमें जो भी रिस्क रिवॉर्ड है और विन रेट क्या है और लॉस रेट क्या है। तो अगर विन रेट अच्छा हो और रिस्क रिवॉर्ड अच्छा हो तो उनका मल्टीप्लाई करके उसमें से लॉस रेट माइनस कर देते हैं, तो ये नंबर आ जाता है एक्सपेक्टेंसी का। और इसका पॉइंट ट्वेंटी फाइव मिनिमम होना चाहिए, उसके बाद जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा हो उतना बढ़िया। तो ये एक बहुत अच्छा नंबर है क्योंकि ज़्यादातर अगर इस ये नंबर स्ट्रेटजी में मिलता है तो वो स्ट्रेटजी बेस्ट मानी जाती है और उसको हम चूज़ कर लेते हैं। तो ये मुझे बहुत ही कंफर्टेबल नंबर लगता है। तो ओवरऑल इसके जो स्टैट्स आए हैं, जो ईयरली स्टैट्स आए हैं, बहुत इंटरेस्टिंग आए हैं। और भी आप कुछ चीज़ें देख सकते हो, मैक्स लूजिंग स्ट्रीक मतलब चार दिन तक लगातार लॉस होगा, उससे ज़्यादा लॉस नहीं होगा। आठ दिन तक मैक्स विनिंग स्ट्रीक क्या है, आठ दिन तक लगातार फायदा हुआ पास्ट में। तो यानी कि अगर आपने किसी लॉस सहना हुआ तो चार दिन ज़्यादा से ज़्यादा आपने पास्ट में ये लॉस सहा और आठ दिन तक आपको ये फायदा हुआ। तो बहुत ही सारा कुछ बहुत इंटरेस्टिंग है। आगे देखते हैं पर मंथ इसमें क्या रिजल्ट्स रहे हैं। ये अब इसके रिजल्ट्स हैं डे वाइज और मंथली रिजल्ट्स पिछले नाइन मंथ्स के। तो पहले डे वाइज देख लेते हैं। तो finnifty जो है उसकी ट्यूसडे को एक्सपायरी होती है। एक्सपायरी वाले दिन सारे प्रीमियम जो out of the money premiums होते हैं वो सारे जीरो हो जाते हैं। तो एक्सपायरी वाले दिन ज़्यादातर मैक्सिमम प्रॉफिट एक्सपायरी वाले दिन होता है या उससे एक दो दिन पहले हो रहा होता है। तो क्योंकि ट्यूसडे जो है इसका एक्सपायरी वाले दिन है, उस दिन जो पिछले पीरियड का नाइन मंथ्स का जो प्रॉफिट हुआ वो थर्टी सिक्स परसेंट हुआ है, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हुआ है। और एक्सपायरी से एक दिन पहले मंडे को ट्वेंटी वन परसेंट प्रॉफिट हुआ और दो दिन पहले चले जाएं तो फ्राइडे को थर्टी फाइव परसेंट। तो देख रहे हो कि प्रॉफिट इसका बहुत अच्छा आता है, एक्सपायरी से एक दिन पहले, एक्सपायरी से दो दिन पहले तक प्रॉफिट बहुत अच्छा आता है। तो ओवरऑल प्रॉफिट इसका बहुत अच्छा बन गया। अब हम मंथली देखते हैं कि मंथली इसके क्या रिजल्ट्स हैं। तो हम ये शुरू करते हैं 2022 अक्टूबर में हमें फर्स्ट टाइम इसकी वहाँ से टेस्टिंग, जो backtesting का डेटा है इसमें जो अवेलेबल है वो अक्टूबर से ही अवेलेबल है। तो हम हमारे पास जो रिजल्ट्स आए हैं अक्टूबर ऑनवर्ड्स ही आए हैं और अक्टूबर नाइनटीन्थ को शुरू हुआ है, तो अक्टूबर के ऑलमोस्ट मिड से शुरू हुआ है। तो जो अक्टूबर का जो रिजल्ट है वो हाफ मंथ का है। तो आप देख रहे हो यहाँ हाफ मंथ का यहाँ फोर परसेंट आया, फिर इलेवन परसेंट है नवंबर में, दिसंबर में बारह परसेंट है, ऑलमोस्ट तेरह परसेंट है। तो पिछले साल का ये जो थ्री मंथ्स का रिजल्ट आया ट्वेंटी एट परसेंट आर ओ आई।
So this comes to be almost ten percent per month, क्योंकि ये जो फर्स्ट मंथ है ये तो वैसे भी टेन डेज ही trading हुई है, तो टोटल ये जो रिटर्न है ऑलमोस्ट टेन परसेंट पर मंथ आया पिछले साल। और इस साल अगर आप देखो कितने हाई रिटर्न्स है, सेवनटीन परसेंट, ट्वेंटी, नाइनटीन परसेंट। इस मंथ में आपको लॉस आया जस्ट टू परसेंट और फिर टेन परसेंट, नाइन परसेंट, फिर एक स्मॉल लॉस आया। उसके बाद अगस्त में अभी शुरू हुआ अभी महीना, तो अभी तो इसमें जस्ट टू परसेंट है बिकॉज अभी दो तीन दिन इसमें trading हुई है। तो नेट आर ओ आई two thousand twenty three का है सेवेंटी सिक्स परसेंट और सेवन मंथ्स की trading में again ten percent per month. So it's a huge return. Ten percent per month returns option selling की स्ट्रेटजी यूज करके भी रेयर होते हैं, इतने ऑफनली नहीं होते हैं, और ऊपर से कैपिटल भी हम इसमें कम यूज कर रहे हैं। तो बहुत ही प्यारी स्ट्रेटजी है, इसलिए मैं चाहता था कि जो ऑप्शन बायर्स हैं वो इस स्ट्रेटजी को भी देखें। ऑप्शन बाइंग के साथ साथ आप छोटी कैपिटल से optionselling भी कर सकते हो, सिर्फ एक लॉट लगा के आपके लिए यूजफुल है, एक कंसिस्टेंट इनकम शुरू हो जाएगी और इससे जो आपके फंड्स एक्यूमुलेट होते हैं वो फंड्स कंपाउंड होंगे, वो कंपाउंड होंगे तो आप trading में ये फंड्स भी यूज कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो में कुछ अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलते हैं इस तरह के एक और वीडियो में। जय हिंद।